26 नवंबर सन 1949 हमारे देश के इतिहास में एक बहुत महत्वपूर तारीक है क्योंकि इस दिन हमारी सम्विधान सभा ने हमारे स्वतंत्र भारत के सम्विधान को अंगिकार किया और डॉक्टर भीमरा अंबेटकर जी ने उसी सम्विधान की मसौदा समिती के अध्यक्ष के रूप में एक महत्वपूर भूमिका निभाई डॉक्टर अम्बेटकर ने सम्विधान की आत्मा माने जाने वाले प्रियांबल में सौवरिन डेमोक्रेटिक रिपबलिक के रूप में राश्ट्र के सुरूप की घोशना की और बाद में 42 में संशोधन के माध्यम से सोशलिस्ट और सेकुलर शद्द भी जोड़े गए बहुत बड़ा सपना देश के समक्ष रखा आज दो दिनों से इस सदन के अंदर चर्चा चल वही है और मैंने बहुत सारे मानिय सदस्यों के विचारों को सुना बहुत सारे सवालों को इस सदन के अंदर उठते हो सुना बाबा साहे बंबेटकर बंगाल से जीत कर आए ये बंबे प्रोविन्स से जीत कर बाबा साहे बंबेटकर को चुनाओ किसने हराया कितनी बार हराया मसादा समिती का अध्यक्ष बनाने का श्रे किस पार्टी को जाना चाहिए सेक्यूलर कौन जादा है और कौन कम है और यहां तक की हिंदी भाश्यों की तुन्ना कवों से भी कर दी गई लेकिन इन तमाम सवालों के बीच में एक सवाल जो बहुत महत्वपूर्ण है वो डॉक्टर बाबा साहिब भीमराव मेटकर के सपनों से जुड़ा है सामाजिक न्याय की विचाथधारा से जुड़ा है आरक्षन की उस विवस्था से जुड़ा है जिसके बारे में अभी एक मानिय सदस्य शिव सेना के अरविन सावन जी कह रहे थे कि आज जहां जाओ तो आरक्षन की ही लोग मांग करते हैं धंगर लोगों के बीच में जाओ तो कहते हैं हमें आरक्षन चाहिए आरक्षन की उन्हें धंगर की स्पेलिंग नहीं आती मैं यही तो कहना चाहती हूं अध्धिक्ष मौदया कि हमारे देश में इतनी विविदताएं हैं कि कोई विदवान की तरह बात कर सकता है और कोई निरक्षन है आरक्षन की मूल भावना को समझने की जरूरत है ये कोई भीग की विवस्ता नहीं है ये संरक्षन की विवस्ता है जो इसलिए बनाई गई है क्योंकि इस देश के अंदर जाती के नाम पे शोशन हुआ है और इसलिए ऐसे लोगों को अवसरों से जिने वंचित रखा गया है उन्हें विशेश अवसर देने की जरूरत है और यही बात बिजू जनता गल के वरिष्ट सदस से मानिये भर्तुहरी महताब जी ने भी कही और हमारी सरकार भी वही करने की कोशिश कर रही है आरक्षन विवस्ता पर जिस तरीके से कई वर्षों से कुठारा धात हुआ है मैं उस सम्मन में कुछ आकड़े भी सदन के समक्ष मैं कुछ रखना चाहती हूं पिछले 25 वर्षों से पिछडी जातियों को मंडल कमिशन के माध्यम से 27 प्रतिशत आरक्षन की विवस्ता है लेकिन आज भी इस देश के अंदर ऐसे राज है जहां पर केवल 14 प्रतिशत आरक्षन लागू है जारखन में केवल 22 प्रतिशत आरक्षन लागू है पश्चिम बगाल में केवल 7 प्रतिशत आरक्षन लागू है आज देश की क्लास वन की नौकरियों में दलितों की भागेदारी केवल 12 प्रतिशत पहुँच पाई है और पिछली जातियों की भागेदारी नहीं सुनिशित हो पाई है अद्देश मौदिया देश के उच्छी शिक्षर संस्थानों में असोसियट आप लेकर राइस चैंसलर तक गलितों और पिछली जातियों की भागेदारी आज केवल दो प्रतीशत पहुंच पाई है इसलिए और यहां तक कि आज हमारी सरकार के केंड सर पे यह हार है अद्देश मौदिया कि सेक्रेटरी के स्तर पर शेडियूल कास के पाँच शेडियूल ट्राइब के तीन और पिछडी जातियों का केवल एक आईयस अदिकारी है एडिशनल सेक्रेटरी के स्तर पर शेडियूल कास के त करती हुँ कि हमारी सरकार आरक्षण की विवस्था पर एक श्वेठ पत्र जारी करें और इस बात पर विचार करना चाहिए कि आरक्षण को एक कानून के रूप में स्वीकार किया जाए और इसका उनलंगन होने के स्थिती में दंड का प्रावधान हो देखते हैं बहुत दो नर्कन न्यूजू